नमस्कार दोस्तों, बात अगर स्वतंत्रता की हो तो ब्रिटिश राज हो या रावण राज, दहन तो होकर रहेगा। ये विचार हैं भारत के महान स्वतंत्रता सेनानी वीर विनायक दामोदर राव Savarkar के, एक ऐसे क्रांतिकारी जिन्हें अंग्रेज़ों ने साल 1910 में 50 साल के लिए कालापानी जेल की सज़ा सुनाई थी। एक ऐसे क्रांतिकारी जिन्हें अंग्रेज़ों ने डी कैटेगरी के क्रिमिनल्स की लिस्ट में रखा था। आपको बता दूं कि डी कैटेगरी के क्रिमिनल्स में ऐसे लोग आते थे जो अंग्रेज़ों की नज़र में बहुत डेंजर किस्म के लोग होते थे, या ऐसे लोग जिनसे अंग्रेज़ों को कुछ ज़्यादा ही खतरा होता था। दोस्तों, Savarkar एक ऐसे क्रांतिकारी हैं जिनके बारे में भारत की जनता का ओपिनियन काफ़ी ब्लैक एंड वाइट रहा है। कोई उन्हें सचमुच वीर स्वतंत्रता सेनानी मानता है तो कोई देशद्रोही और गद्दार। लेकिन ये डिपेंड करता है इस बात पर कि आप Savarkar के जीवन के किस भाग को पढ़ रहे हैं। असल में जो लोग Savarkar को गद्दार मानते हैं उनका ये पॉइंट होता है कि Savarkar ने अंग्रेज़ों को माफ़ीनामा लिखा और एक क्रांतिकारी होते हुए कोई अंग्रेज़ों से माफ़ी कैसे मांग सकता है। पर दोस्तों, यहाँ सवाल ये आता है कि Savarkar को काला पानी की सज़ा क्यों हुई, क्यों उन्हें अंग्रेज़ों ने डी कैटेगरी के क्रिमिनल्स की लिस्ट में रखा, काला पानी जेल में उनके साथ क्या हुआ और क्यों उन्हें अंग्रेज़ों को माफ़ीनामा लिखना पड़ा। इन सभी सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे आज के इस वीडियो में, इसलिए वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Savarkar का जन्म 28 मई 1883 को महाराष्ट्र के नासिक ज़िले में हुआ। Savarkar बचपन से ही पढ़ने में काफ़ी तेज़ थे, लेकिन परिवार की इकोनॉमिक कंडीशन कुछ ठीक नहीं थी, पर फिर भी किसी तरह पुणे के फर्ग्यूसन कॉलेज में एडमिशन लेने में सफल रहे और यहीं से शुरुआत हुई Savarkar के क्रांतिकारी जीवन की। सबसे पहले साल 1904 में अपने छोटे भाई गणेश Savarkar के साथ मिलकर अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना की, जिसमें वो कॉलेज के यंग लड़कों को स्वतंत्रता के लिए मोटिवेट करते थे। फिर साल 1906 में लंदन में स्कॉलरशिप पर लॉ में एडमिशन लिया, लेकिन पढ़ाई से ज़्यादा उनका फोकस भारत की स्वतंत्रता पर ही था, इसलिए लंदन में इंडिया हाउस और फ्री इंडिया सोसाइटी की स्थापना की और वहीं इनकी मुलाकात हुई एक और क्रांतिकारी मदन लाल ढींगरा से। दोस्तों, मदन लाल ढींगरा Savarkar से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, इसलिए दोनों ने लंदन में ही स्वतंत्रता के लिए काम करना शुरू किया। सबसे पहले उन्होंने बम बनाना सीखा और लंदन में कई जगह पर बम ब्लास्ट किए। फिर एक तानाशाह ब्रिटिश अफसर लॉर्ड कर्जन वैली की हत्या की, क्योंकि कर्जन वैली ने भारत में रहते हुए भारतीय लोगों पर बहुत ज़्यादा अत्याचार किए थे। लेकिन कर्जन वैली की हत्या और लंदन में बम ब्लास्ट करने की वजह से मदन लाल ढींगरा को फांसी दे दी गई और Savarkar पर केस चलाया गया। इसी बीच लंदन की जेल में रहते हुए भी Savarkar हथियार सप्लाई करते थे भारत में दूसरे क्रांतिकारियों के लिए, जिससे एक अंग्रेज तानाशाह अफसर जैक्सन की हत्या हुई साल 1909 में नासिक शहर में। इसके अलावा भी और कई ऐसी क्रांतिकारी घटनाएं हुई पूरे भारत के अंदर, जिसमें यही सामने आया कि हथियार लंदन की जेल से ही सप्लाई हुए थे और यही वजह थी कि अंग्रेज़ों ने Savarkar को डी कैटेगरी के क्रिमिनल्स की लिस्ट में शामिल किया था और भारत से 2000 किलोमीटर दूर अंडमान निकोबार की काला पानी जेल में 50 साल की सज़ा देकर बंद कर दिया।
दोस्तों, साल 1911 से 1921 तक 10 साल Savarkar कालापानी जेल में बंद रहे और कई बार जेल के अंदर आंदोलन भी किए और बाकी कैदियों को स्वतंत्रता के लिए मोटिवेट किया, जिस वजह से Savarkar को बाकी कैदियों से अलग रखा जाता था। ज़्यादा टॉर्चर किया जाता था, ना सिर्फ फिजिकली और मेंटली भी। चार पाँच दिन तक भूखा रखना, पानी ना देना और उनके सामने दूसरे कैदियों को मारना और फांसी देना, जिससे तंग आकर उन्होंने अंग्रेज़ों को माफ़ीनामा लिखा और साल 1921 में उन्हें काला पानी से छोड़कर महाराष्ट्र की रत्नागिरी जेल में बंद कर दिया गया। उन्होंने जेल में रहते हुए कई किताबें लिखी जिससे देश के लोगों के अंदर स्वतंत्रता की आग पैदा हो सके। उनकी एक book the Indian War of Independence को अंग्रेज़ों ने पब्लिश होने से पहले ही बैन कर दिया था, क्योंकि इस बुक को पढ़कर कई सारे लोग क्रांतिकारी बनने के लिए निकल पड़े थे। इसलिए पब्लिश ना होने की वजह से दूसरे क्रांतिकारियों ने खुद अपने हाथों से लिख लिख कर इस किताब की कई कॉपियाँ बनाई और लोगों तक पहुँचाया। साल 1924 तक Savarkar रत्नागिरी जेल में रहे और इसके बाद उन्हें नज़रबंद कर दिया गया ताकि फिर से कोई नई क्रांतिकारी पार्टी ना बना सकें। साल 1932 में Savarkar ने हिंदू महासभा को ज्वाइन किया और लोगों को हिंदुत्व का नारा दिया। अब Savarkar नज़रबंद होने की वजह से खुद क्रांतिकारी नहीं थे, लेकिन नए क्रांतिकारियों को तैयार कर रहे थे। साल 1943 तक Savarkar हिंदू महासभा के अध्यक्ष रहे और भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आज़ाद और उधम सिंह जैसे नए क्रांतिकारियों को तैयार किया। ये सभी क्रांतिकारी Savarkar की किताबें और विचारों से ही इंस्पायर हुए थे। यहाँ तक कि भगत सिंह भी Savarkar को अपना गुरु मानते थे। दोस्तों, इतना सब करने के बाद उनका नाम महात्मा गांधी की हत्या में भी सामने आया था। कहा गया था कि जिस हथियार से गांधी जी की हत्या हुई वो हथियार Savarkar ने ही अरेंज किया था, लेकिन सबूतों के ना मिलने की वजह से Savarkar को रिहा कर दिया गया। दोस्तों, अब फैसला आपको करना है कि Savarkar वीर थे या गद्दार। क्या काला पानी जेल में रहकर Savarkar नए क्रांतिकारी तैयार कर सकते थे? क्या काला पानी जेल में बंद रहते हुए मर जाना और बाकी कैदियों की तरह इतिहास से गायब हो जाना सही होता? आप क्या सोचते हैं इस बारे में हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।